करन जोहर कर रहे हैं अपना हॉलिवुड डेब्यू आलिया भट से बोले मुझसे जलना मत हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू बॉलिवुड नज़र इंडियन फिल्मेकर करन जोहर ने बॉलिवुड फिल्म इंडरस्ट्री में अपना काफी बड़ा मुकाम हासल कर लिया है न्यू कबर से लेकर बड़े बड़े सुपर स्टार तक करन जोहर के साथ काम करने के सपने देखते हैं इतना ही नहीं साउथ फिल्म इंडरस्ट्री से एसेस राजा मौली से लेकर प्रशाद मील तक सभी बड़े बड़े डारेक्टर्स अपनी फिल्में बॉलिवुड स्टार्स की कास्टिं के लिए या हिंदी बेल्ट में लांच इवेंट के लिए डारेक्टर करन जोहर से ही कॉन्टाक करते क्योंकि करन जोहर पूरे इंडिया की फिल्म इंडरस्ट्री के दिलों में बसते हैं और पिछले कुछ सारों से करन जोहर अपने टीवी शो कॉफे विद करन करते हैं जिसमें वो एक्टर्स को इन्वाइट करते हैं और उनका इंटर्व्यू लेते हैं करन का ये शो सेलेबि कॉफी विद करण सीजन तो और भी खास होने वाला है क्योंकि फिल्मेकर और शो के होस्ट इस शो के जरिये ही अपना हॉलिवुड डेब्यू जो करने जा रहे हैं करण जोहर ने अपने इस्ट्राग्राम पर एक वीडियो शेयर किया है जिसमें उन्होंने कहा कि मैं काफी खुछ नसीब महसूस कर रहा हूँ क्योंकि मैं अपना हॉलिवुड डेब्यू करने जा रहा हूँ आलिया भड तो मेरे से जलना वर USA में मेरे जितने भी फैंस हैं वो मेरा शो कॉफी विद करण सेवन हुलू पर देख सकते हैं वो भी एक्स्क्लियूसिबली तो आप सभी सिमा मिलता हूँ टूडल्स मज़धार वीडियो के साथ करण जोहर ने कैप्चिन में लेखा हॉलिवूड बुला रहा है वो भी कुछ कॉफी के साथ दोस्तों आपको बता देगी आलिया भड भी अपना हॉलिवूड डेव्यो करने वाली है और करण जोहर को अपना पिता मानती है इसलिए फादर और डॉटर के बीच ये मीठी नोव जोह को फैंस को काफी पसंद आ दिये फिलाल इस खबर पर आपका क्या कहना है नीचा में कॉबेंट सिक्षर में कॉबेंट करके ज़रू बताईएगा और ऐसे ही लेटेर सब्ब्रेट्स के लिए हमारे चैनल बॉलिवूर्ड नजर को सब्सक्राइब कर लीजे